हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल biology tutorial पे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है parental care in fishes. Parental care इसका मतलब होता है कि पेरेंट्स के द्वारा अपने बच्चों की देखभाल करना। जैसे कि बहुत सारे एनिमल्स में हमें देखने को मिलता है कि जो माता-पिता होते हैं वो अपने बच्चों की देखभाल करते हैं, तो fishes में भी पेरेंटल केयर हमें देखने को मिलता है। तो हम आज के टॉपिक में यही देखेंगे कि fishes में किस तरह से पेरेंटल केयर होता है और किस तरह से fishes अपने यंग वंस को केयर करते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का topic parental care in fishes. Most fishes do not care for their eggs or young one, but there are some fishes where parental care has been observed. बहुत सारी ऐसी fishes भी होती हैं जो कि अपने बच्चों की या जो एग्स हैं उनकी देखभाल वो नहीं करती हैं। But there are some fishes, पर कुछ ऐसी fishes भी है जिनमें पेरेंटल केयर हमें देखने को मिलता है। One or both the parents participate in the process, यानी कि वन और बोथ, यानी कि या तो सिर्फ मेल या फिर फीमेल पेरेंट या दोनों मिल करके क्या करते हैं, अपने बच्चों की देखभाल करते हैं। These fishes develop various devices to ensure proper development of young one. These are. तो इसके लिए ये बहुत सारे वेरियस डिवाइसेस एक्वायर करते हैं, जैसे कि ये नेस्ट फॉर्म करेंगे या फिर अपनी ब्रूड पाउचेस में अपने यंग वन को रखेंगे। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। तो चलिए इन सभी चीज़ों को हम एक नज़र डालते हैं। सबसे पहला जो है वो है फॉर्मेशन ऑफ नेस्ट, यानी कि ये जो हैं fishes ये नेस्ट बनाते हैं। जिस तरह से बर्ड्स एग ले करने के लिए घोंसला बनाती हैं, बिल्कुल वैसे ही मछलियों में भी होता है। The male of several fishes prepare nest for laying eggs by the females and then the male keep close watch over the eggs till hatching. देखिए ये जो नेस्ट है वो कौन प्रिपेयर करेगा? मेल। जो मेल पेरेंट है वो क्या करता है, नेस्ट फॉर्म करता है ताकि उसमें फीमेल्स जो है एग ले कर सके, अंडा दे सके। And then the male keep close watch over the eggs till hatching. और उसके बाद जो फीमेल्स है वो चली जाती हैं और उसके बाद उस एग की देखभाल करेगा मेल। तो देखिए इसका एग्जाम्पल है amia. Amia जो है is a genus, constructs crude circular nest made out, out of aquatic plants. जो amia में जितनी भी fishes स्पीशीज़ आती हैं उन सभी में क्या होता है, जो मेल पेरेंट है वो नेस्ट फॉर्म करते हैं, बिल्कुल सर्कुलर गोल सा। क्रूड इसका मतलब बहुत ही सिंपल और बेसिक सा नेस्ट होगा जो वो फॉर्म करेंगे एक्वाटिक प्लांट्स से, यानी कि जो भी वहाँ पे नदी हो, तालाब हो, समुद्र हो, तो जो भी वहाँ पे, अ, प्लांट्स पाए जाएंगे वो उसे असेंबल करके एक नेस्ट फॉर्म करेंगे। The male keeps guard the eggs. उसके बाद जो मेल है वो एग की देखभाल करेंगे। After hatching also take care of the young one for some time afterwards, यानी कि वो एग की तो देखभाल करेंगे ही, बट जब एग हैच हो जाएगा उसके बाद जो यंग वंस होंगे उनकी भी वो देखभाल करेंगे जब तक कि वो मैच्योर नहीं हो जाते हैं खुद की देखभाल करने के लिए। तो मेल जो है सब उनकी देखभाल करेंगे। Most interesting example is stickleback. एक तो हो गया हमारा amia, दूसरा है स्टिकलबैक। इसमें क्या होता है, देखिए स्टिकलबैक का एग्जाम्पल हो गया गैस्टेरोस्टियस एक्यूलिएटस, ये हो गया हमारा genus and the species is aculeatus. इसमें क्या होता है, the male collects aquatic weeds. Aquatic weeds मतलब जो डेड प्लांट्स होते हैं जो उन्हें पानी की सतह में मिलेंगे, वो क्या करते हैं, which, uh, which are joined together by a sticky secretion produced from the kidneys of the male. तो वो बहुत सारे एक्वाटिक वीड्स कलेक्ट करेंगे और उसे क्या करेंगे, स्टिक कर देंगे, यानी कि चिपकाएंगे, और उनके जो किडनीज से सिक्रीशन होता है उसी की मदद से वो इसको ज्वाइन करते हैं, जोड़ते हैं, चिपकाते हैं एक नेस्ट फॉर्मेशन के लिए। और ये सारा काम करेगा male. When the nest assumes a considerable size, the male makes a small tunnel. जब वो नेस्ट का फॉर्मेशन कर लेंगे, सबसे पहले तो उन्होंने एक नेस्ट फॉर्म किया एक्वाटिक वीड्स से और इनको स्ट-, अ, चिपकाने के लिए एक स्टिकी सिक्रेशन हुआ उनकी किडनीज से। उसके बाद जब टनल बन जाएगा, अ, सॉरी नेस्ट बन जाएगा, तब वो उसमें क्या बनाएंगे, एक टनल बनाएंगे। Male drags a mature female into the tunnel for laying eggs. उसी टनल में फिर जो है एक फीमेल जाएगी और उसमें अंडा देगी। Then male keeps watch over the fertilized eggs till development is over. उसके बाद जो फीमेल एग ले करने के बाद उनका काम ख़त्म हो गया, उसके बाद उस एग की देखभाल कौन करेगा, मेल, जो कि उसकी डेवलपमेंट तक वो देखभाल करेगा। और हाँ, ये जो नेस्ट वगैरह है ये सिर्फ और सिर्फ एक्वाटिक वीड्स या प्लांट्स से ही नहीं, बल्कि वो छोटे-छोटे स्टोन्स या पेबल्स, छोटे-छोटे पत्थर से भी वो अपने नेस्ट का फॉर्मेशन करते हैं। Some fishes prepare foamy nest और floating nest by blowing bubble of air and sticky mucus.
बहुत सारे fishes में एक फोमी nest भी देखा गया कि वो फॉर्म करते हैं और वो किस तरह से उनका कुछ म्यूकस का सिक्रीशन होता है बॉडी से और एयर बबल्स, वो सारे बबल्स और म्यूकस से मिला करके एक फोमी nest, बिल्कुल झाग जैसा वो दिखेगा और उसी nest में फिर क्या होता है, वो एग ले करती हैं और उनका फिर देखभाल करती है। और इस तरह का देखा जाता है हमारा बीटा में मैक्रोपोडस, इसका एग्जाम्पल हम ले सकते हैं। तो इस तरह की fishes में हम फ्लोटिंग nest भी देखते हैं कि वो जो है अपने यंग वन की केयर के लिए फ्लोटिंग nest या फोमी nest फॉर्म करते हैं। nest बिल्डिंग के लिए देखिए हमने यहाँ पे एक फिगर बनाया है, दो, एक दिखाया है कि किस तरह से जो मेल स्टिकल बैक है उन्होंने nest का फॉर्मेशन किया और फीमेल स्टिकल बैक उनमें एग ले कर रही हैं। और ये जो nest है ये है एक्वाटिक वीड्स का बना हुआ। दूसरा है मेल बॉफिन, बॉफिन मतलब वही amia, इसमें इसकी देखभाल कर रहा है। This is the circular nest जिसे इन्होंने बनाया और इसमें एग्स होंगे जिसकी ये मेल बॉफिन देखभाल कर रहा है। Nest formed of aquatic weeds in stickleback और दूसरा हो गया मेल बॉफिन amia. amia और स्पीशीज कैल्वा, ये amia कैल्वा में कॉमन है बहुत, गार्डिंग ओवर सर्कुलर nest. पहला हमने nest का देखा, दूसरा है माउथ कैविटी, यानी कि अपने माउथ में बहुत सारे fishes क्या करते हैं, स्टोर करते हैं अपने एग्स को या यंग वंस को डेवलपमेंट के लिए। In some fishes the fertilized eggs develop within the mouth cavity. बहुत सारे fishes में जो एग का डेवलपमेंट कहाँ होता है, माउथ कैविटी में। कैटफिश एरियस, एरियस नाम की जो कैटफिश है उनमें क्या होता है, male carry the eggs as well as young one in the mouth cavity. इसमें मेल जो होता है वो अपने माउथ कैविटी में एग को भी रखता है और साथ ही साथ जब एग में से यंग वंस निकल आते हैं तो वो उन्हें भी अपने माउथ कैविटी में रखता है। इन cichlids, इनमें भी जो माउथ कैविटी में रखती है वो होती है female. Female carry the eggs in their mouth cavity. The young one uses the mouth cavity as shelter. मतलब घर की तरह जो है बच्चे, अ, अपने मम्मी पापा के माउथ कैविटी में रहते हैं at the time of danger. मतलब जब उन्हें खतरा महसूस होता है तो वो क्या करते हैं, अपने पेरेंट्स की माउथ कैविटी में चले जाते हैं। तो एरियस में मेल अपनी माउथ कैविटी में रखते हैं और cichlids में फीमेल जो अपनी माउथ कैविटी को एज अ शेल्टर देती हैं अपने बच्चों के लिए। तो यहाँ पे मैंने फिगर बनाया है cichlids का कि ये जो फीमेल पेरेंट है ये किस तरह से, देखिए ये जो जितने भी इसके छोटे यंग वंस हैं, जो fishes है, ये इसके माउथ में एंटर कर रहे हैं।
Nest और माउथ कैविटी के बाद है हमारा तीसरा कॉइलिंग अराउंड एग्स। इसमें क्या होता है, देखिए ये, अ, फॉलिस में देखने को मिलेगा। The eggs are rolled into a rounded ball and the male guards the egg ball by coiling around it. मतलब जो मेल होता है वो क्या करेगा, बहुत सारे एग्स को लेकर के वो एक बॉल जैसा फॉर्मेशन देंगे और उस बॉल को क्या करेंगे, उसके ऊपर कॉयल होके, जैसे मान लीजिए स्नेक किस तरह से अपने एग के ऊपर कॉयल हो जाता है, उसी तरह से ये क्या करेंगे, कॉयल होकर के इसे गार्ड करेंगे। चौथा है integumentary cups. इंटीग्यूमेंट का मतलब ही होता है स्किन, मतलब स्किन में एक कप लाइक फॉर्मेशन होगा जो कि एग को रखने में मदद करेगा। देखिए ये किन में होता है, catfishes में। एग्जाम्पल आप ले लीजिए प्लेटिस्टेकस। प्लेटिस्टेकस में ये कॉमनली देखने को मिलेगा कि जो the fertilized egg are pressed into the, into the soft and spongy skin of belly of the female. इनमें क्या होता है कि जब, अ, ब्रीडिंग सीजन आता है तो जो वो फीमेल की बेली होती है वो बिल्कुल, बिल्कुल ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बन जाती है। तो जब एग का फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो वो क्या करती हैं, एग्स को अपने बेली में प्रेस कर लेती हैं। तो वो जो, अ, अपनी स्किन में कप लाइक फॉर्मेशन होता है उसमें वो एग को रख लेती हैं। Each egg become attached in a cup like integumentary depression. तो वो एक डिप्रेशन बन जाता है स्किन में और वो उसमें एग्स को स्टोर करती हैं। एंड कैरिड अनटिल हैचिंग, और जब तक वो एग से यंग वन नहीं निकल जाते वो तब तक उस एग की देखभाल अपने स्किन में ही करती हैं। ब्रूड पाउचेस, पांचवा है हमारा ब्रूड पाउचेस। जिस तरह से कंगारू में हम देखते हैं कि ब्रूड पाउच होता है, उसी तरह fishes में भी थोड़ा डिफरेंट। जैसे कि hippocampus, hippocampus को हम सी हॉर्स भी बोलते हैं। syngnathus, syngnathus को पाइप फिश भी बोला जाता है। तो इन सभी में ब्रूड पाउचेस हमें देखने को मिलता है। The female transfers egg into the brood pouch on the belly of male. देखिए ये जो ब्रूड पाउचेज है ये फीमेल fishes में नहीं होता है, ये किन में पाया जाता है, मेल fishes में। तो एग की फर्टिलाइजेशन के बाद क्या करते हैं मेल्स, अपने ब्रूड पाउच में उस एग्स को स्टोर कर लेते हैं जब तक कि वो हैच ना हो जाए। To be kept until hatching, until hatching takes place. देखिए यहाँ पे मैंने फिगर बनाया है सी हॉर्स का। This is sea horse brood pouch in male hippocampus. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ब्रूड पाउच है, ये डॉर्सल फिन, पेक्टोरल फिन, अपरक्यूलम, ये osteichthyes होता है। जो सी हॉर्स है वो बोनी fishes है। और ये देखिए इनका जो माउथ होता है वो इस तरह से इनका जो ट्यूबुलर स्नाउट लाइक होता है, इसी कैरेक्टरिस्टिक के कारण ही इन्हें हम सी हॉर्स कहते हैं। Brood pouch cut open to show young one. अब देखिए यहाँ पे हमने एक fishes का ये सेक्शन काटा और दिखाया कि इनके ब्रूड पाउच को काट करके कि किस तरह से ये अपने अंदर यंग वंस को स्टोर करते हैं, रखते हैं यहाँ पे। तो ये हो गया ब्रूड पाउचेस। नेक्स्ट है हमारा मरमेड्स पर्सेस। देखिए ये क्या होता है। ओविपेरस शार्क्स, ये शार्क में ज़्यादातर देखने को मिलता है, यानी कि जो मरीन वाटर में रहती हैं। ओविपेरस यानी कि जो एग देने वाली शार्क होती हैं, जैसे स्काइलियम, इसका एग्जांपल आप ले लीजिए। Lay fertilized eggs inside protective horny egg capsules और मरमेड्स पर्सेस। ये जो अपना एग है वो फर्टिलाइज्ड एग को क्या करती हैं, एग कैप्सूल्स में रखती हैं, यानी कि जिसे मरमेड्स पर्सेस भी कहते हैं, मतलब एक बैग जिसमें वो अपना फर्टिलाइज्ड एग को स्टोर करके रख रही हैं। फिर क्या होता है, which remain anchor to seaweeds. अब ये जो मरमेड पर्सेस है ये क्या होते हैं, जो सी वीड्स यानी कि जो मरीन अलगी है उसमें वो अपने आप को क्या कर लेते हैं, एंकर्ड, इट मीन्स कि वहाँ पे पकड़ लेते हैं। कोई सी वीड्स है तो ये क्या करेंगे, उसको पकड़ लेंगे थ्रू द टेंड्रिल्स। ये आप देख सकते हैं टेंड्रिल्स है, तो ये एक रोप लाइक स्ट्रक्चर है, तो इसी रोप के सहारे वो क्या करेंगे, सी वीड्स को पकड़ लेंगे। By their long tendrils the young hatch out after rupturing the egg case. और जो यंग वन आफ्टर, uh, डेवलपमेंट जो यंग वंस होंगे वो क्या करेंगे, इस बैग को ब्रेक ऑफ करके, तोड़ करके जो है बाहर निकल जाएंगे। तो ये मरमेड्स पर्सेस जो होता है it's kind of a bag जिसमें एग को फर्टिलाइज्ड एग होता है और आफ्टर जब डेवलपमेंट हो जाता है तो यंग वन उसे ब्रेक करके रप्चर करके निकल जाते हैं। तो यहाँ मैंने बहुत सारा मरमेड्स पर्सेस बनाया है। ये है कैट शार्क का, ये है पोर्ट जैक्सन शार्क का, आप टेंड्रिल्स देख सकते हैं। ये है स्केट, ये है काइमेरा। इसके अंदर क्या है, एक कैप्सूल्स होंगे इन सभी के अंदर। तो ये है मरमेड्स पर्सेस जिसे हम एक कैप्सूल्स भी बोल सकते हैं। लास्ट है viviparity. Viviparity मतलब कि जो डेवलपमेंट होगा वो क्या होगा, inside the body of parent. The highest degree of parental care is found in viviparous fishes such as scoliodon. Viviparity को हम highest degree of parental care इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये इस तरह का जो पेरेंटल केयर है ये एकदम सिक्योर होता है, इसमें कोई खतरा नहीं होता है कि जो एग्स है वो, अ, उन्हें कुछ भी खतरा होगा किसी अदर fishes से, क्योंकि ये जो है inside the body of the parent grow कर रहे हैं। एग्जाम्पल हो गया कॉमन एकदम scoliodon का। Both fertilization and development are internal. Fertilization और डेवलपमेंट दोनों ही क्या होगा, इंटरनल होगा, और जो न्यूट्रिशन इन्हें मिलेगा is drawn by yolk sac placenta. Yolk sac placenta के थ्रू इन्हें न्यूट्रिशन मिलेगा और ये ऑब्वियसली फीमेल के अंदर, फीमेल बॉडी में पाया जाएगा। तो ये कंक्लूज़न आप देख सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा कंक्लूज़न भी मैंने अटैच कर दिया है। Parental care is an inborn instinctive, instinctive behavior shown by different species of fish. A number of fishes provide parental care to their eggs and young, provide protection for their survival against struggle for existence. Parental care जो हमने fishes में देखा, इससे क्या होगा कि इनका जो सर्वाइवल, जो स्ट्रगल है वो क्या होगा, सिक्योर हो जाएगा कि जितने भी एग्स होंगे वो आगे चल के मैच्योर होंगे और एक यंग फिश में ग्रो कर जाएंगे। तो पेरेंटल केयर का यही इम्पोर्टेंस है, यही उसका फ़ायदा है। तो ये है हमारा आज का topic parental care in fishes, जिसमें हमने बहुत तरह के डिवाइसेस देखे हैं, जैसे कि फॉर्मेशन ऑफ nest, जिसमें हमने देखा कि fishes जो है nest फॉर्मेशन करती है। फिर हमने देखा माउथ कैविटी में वो किस तरह से अपने यंग वंस को रखती हैं। उसके बाद हमने देखा coiling around eggs, integumentary cups, brood pouches, और फिर देखा mermaids पर्सेस, और लास्ट में viviparity. तो फ्रेंड्स ये है हमारा आज का टॉपिक। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.